नारकीय स्थिति एक आवश्यक विषय। वाणी पीटिया से अपनी मां के गर्भ में एक भाग्यशाली बच्चे ने कृष्ण से इस प्रकार प्रार्थना की, हे कंस के दुश्मन, मैं इस भौतिक शरीर के कारण बहुत कष्ट उठा रहा हूँ। अब मैं गर्भ के भीतर रक्त, मूत्र और तरल मल की गंदगी में फंस गया हूँ। मेरी माँ की, क्योंकि मैं ऐसी स्थिति में रह रहा हूँ, इसलिए मुझे बड़ी पीड़ा हो रही है। हे दया के सागर, कृपया मुझ पर दया करें। मुझ में आपकी प्रेमयी भक्ति में संलग्न होने की क्षमता नहीं है, लेकिन कृपया मुझे बचाएं। कुछ ऐसा ही कथन जीवन की नारकीय स्थिति में फंसे एक व्यक्ति का है। उन्होंने सर्वोच्च भगवान को इस प्रकार संबोधित किया, मेरे प्रिय भगवान, यमराज ने मुझे ऐसी स्थिति में रखा है जो गंदी और अप्रिय गंध से भरी है। वहाँ बहुत सारे कीड़े मकोड़े हैं जो विभिन्न प्रकार के रोगग्रस्त व्यक्तियों द्वारा छोड़े गए मल से घिरे हुए हैं। और उसके बाद इस भयानक दृश्य को देखकर मेरी आंखें दुखने लगी हैं और मैं लगभग अंधा हो गया हूँ। इसलिए मैं प्रार्थना करता हूँ, हे मेरे भगवान, है जीवन की नारकीय परिस्थितियों से मुक्ति दिलाने वाले, लेकिन मैं आपके पवित्र को याद करने की कोशिश करूंगा नाम हमेशा, और इस तरह मैं अपने शरीर और आत्मा को एक साथ रखने की कोशिश करूंगा। ये घृणित स्थिति में कृष्ण के प्रति परमानंद प्रेम का एक और उदाहरण है। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट्स हेलिश कंडीशन श्रेणी में देखा जाता है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित आठ उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण। एक अभिमानी व्यक्ति दिव्य जीवन में धोखा खा जाता है और मानव शरीर प्राप्त करने के बावजूद फिर से नारकीय परिस्थितियों में फंस जाता है। अपने व्यक्तिगत उदाहरण से श्री chaitanya mahaprabhu बताते हैं कि किसी को वैष्णव के सामने कैसे विनम्र और नम्र होना चाहिए, भले ही वे ऊंचे मंच पर बैठा हो। विश्व के आचार्य, सर्वोच्च आध्यात्मिक गुरुवार और शिक्षक के रूप में श्री chaitanya mahaprabhu की शिक्षा ऐसी ही है। चैतन्य चरितामृत मध्य लीला आठ दशमलव एक दो सात, जैसा कि पिछले अध्याय में कहा गया है, विभिन्न प्रकार की नारकीय परिस्थितियां भोगने के बाद मनुष्य पुनः मनुष्य योनि में आता है। इस अध्याय में भी यही विषय जारी है। पहले से ही नारकीय जीवन भोग चुके व्यक्ति को एक विशेष प्रकार का मानव रूप देने के लिए उसकी आत्मा को ऐसे व्यक्ति के वीर्य में स्थानांतरित कर दिया जाता है जो उसका पिता बनने के लिए बिल्कुल उपयुक्त होता है। श्रीमद् भागवत तीन दशमलव तीन एक एक। विवाह करने का उद्देश्य पुत्र उत्पन्न करना है, क्योंकि अपने पिता और पूर्वजों को किसी भी नारकीय सशर्त जीवन से मुक्ति दिलाने के लिए पुत्र आवश्यक है। इसलिए चाणक्य पंडित कहते हैं, पुत्र एवं गृहण शून्यम, पुत्र के बिना विवाहित जीवन बिल्कुल घृणित है।
श्रीमद्भागवत चार दशमलव एक तीन इकतीस। जैसे भगवान रामचंद्र आदर्श पति, एक पत्नी व्रत है, माता सीता आदर्श पत्नी है। ऐसा संयोग पारिवारिक जीवन को अत्यंत सुखमय बनाता है। यदि यदचरति श्रेष्ठस्तत्तदिवेत्रो जनः, कोई महान व्यक्ति जो भी उदाहरण स्थापित करता है, आम लोग उसका अनुसरण करते हैं। यदि राजा, नेता और ब्राह्मण, शिक्षक वैदिक साहित्य से प्राप्त उदाहरण सामने रखें तो पूरी दुनिया स्वर्ग बन जाएगी। वास्तव में इस भौतिक संसार में अब नारकीय स्थितियां नहीं होंगी। श्रीमद्भागवत नौ दशमलव एक शून्य पचपन। गर्भ के भीतर नारकीय स्थिति में जीव दोबारा जन्म लेने से बहुत डरता है, लेकिन जब वह गर्भ से बाहर आता है, जब वह पूर्ण जीवन और अच्छे स्वास्थ्य में होता है, तो वह सब कुछ भूल जाता है और बार-बार वही पाप करता है जिसके लिए उसे अस्तित्व की उस भयानक स्थिति में डाल दिया गया था। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव तीन एक ग्यारह। जिस तरह एक कैदी जिसने कष्टकारी जेल जीवन बिताया है उसे फिर से आजाद कर दिया जाता है, उसी तरह जो व्यक्ति हमेशा अपवित्र और शरारती गतिविधियों में लगा रहता है उसे नारकीय परिस्थितियों में डाल दिया जाता है। और जब वह विभिन्न नारकीय जीवन से गुजरता है, अर्थात बिल्लियों जैसे निचले जानवरों का, कौवे, कुत्ते और सुअर, विकास की क्रमिक प्रक्रिया से वे फिर से मनुष्य के रूप में वापस आता है। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव तीन शून्य चौंतीस। भगवान के अवतार महाराज पृथु पृथ्वी पर विकारों को ठीक करने के लिए ब्राह्मणों की प्रार्थना से अवतरित हुए। उन्होंने सभी प्रकार की फसलें पैदा की, लेकिन साथ ही उन्होंने एक बेटे का कर्तव्य भी निभाया जो अपने पिता को नारकीय परिस्थितियों से मुक्ति दिलाता है। पुत्र शब्द का अर्थ है नरक से मुक्ति दिलाने वाला, जिसे पूत कहा जाता है। वह एक योग्य पुत्र है। श्रीमद्भागवत दो दशमलव सात नौ। यमराज के गृह पर पापी व्यक्ति को नारकीय परिस्थितियों में रहने का अभ्यास करने का मौका दिया जाता है, जिसे उसे अगले जीवन में सहना होगा, और फिर उसे अपना नारकीय जीवन जारी रखने के लिए दूसरे ग्रह पर जन्म लेने का मौका दिया जाता है। उदाहरण के लिए, यदि किसी व्यक्ति को नरक में रहने और मलमूत्र खाने की सजा दी जानी है, तो सबसे पहले वह यमराज के गृह पर ऐसी आदतें अपनाता है और फिर उसे एक विशेष प्रकार का शरीर दिया जाता है जो कि सुअर का होता है, ताकि वह मल खा सके और सोच सके कि वे जीवन का आनंद ले रहा है। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव तीन शून्य उनतीस।